चलिए अब क्वेश्चन पे मूव करते हैं और बेसिक एरे का यानी वन डी एरे का ये पहला क्वेश्चन। आपने क्या करना है, एक एरे क्रिएट करना है, Integer array, कितने साइज का, फोर साइज का। एरे क्रिएट होने के बाद आपने इसमें कुछ values स्टोर करानी है और वैल्यूज स्टोर कराने के बाद आपने उन्हें स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देना है। और जब ये काम करेंगे वैल्यू स्टोर कराने का और डिस्प्ले कराने का, तो आपने कोई लूप यूज़ नहीं करना है क्योंकि लिखा हुआ है without using the loop. Question clear? अगर क्वेश्चन क्लियर है तो इसे करना स्टार्ट करें। All the best.